ओके। हाँ हेलो। <clears throat> मेरा नाम ईश्वर दयाल नवाल है। उम्र मेरी सेवेंटी थ्री चल रही है और मालेगांव, अभी फ़िलहाल हम मालेगांव में हैं, लगभग तैंतालीस साल से वहीं हैं। मेरा रहना हमारा नेटिव राजस्थान है, राजस्थान में गुलाबपुरा डिस्ट्रिक्ट भीलवाड़ा। तो हम लोग है जो क्या नाम जी रहे यहाँ पे आए, हमको यहाँ पे भेजा गया कि आप वहाँ पे जाइए, महेंद्र भाई से मिलिए वहाँ उनके सेंटर पर। मेरे को किडनी का प्रॉब्लम था। किडनी में क्या है कि मतलब क्रिएटिनाइन होता है, एक रीडिंग होती है, वो क्रिएटिनाइन बढ़ा हुआ था, लगभग चार के लगभग था। तो मैंने होम्योपैथिक ली, मैंने क्या नाम जी रहा है एलोपैथी ली, इतने डॉक्टरों के पास जाके और मैं पूरा एकदम, मैं क्या, मैं हमारे सारे परिवार के लोग हैरेसमेंट में आ गए कि सब डॉक्टर लोग दवाएँ दे रहे हैं। करीब डेढ़ साल तक दवाइयाँ ली, होम्योपैथिक भी ली हमने, ये एलोपैथिक, लेकिन कोई फ़ायदा उसमें मिला नहीं। और इतनी दवाइयाँ लेनी पड़ती थी, उसका साइड इफ़ेक्ट क्या हुआ होगा वो तो मुझे भी पता नहीं है, लेकिन मेरी जो रीडिंग है वो बिल्कुल ज़रा भी हिली नहीं कि भाई कम हो गया। और इतनी गोलियाँ लेके मैं एक मेंटली बीमार हो गया था और मेरे मन में एक ये हो गया कि अभी क्या होगा आगे ये पता नहीं। फिर मेरे को किसी से पता चला कि आप महेंद्र भाई के पास जाइए, तो हम यहाँ आ गए, हम दोनों पति पत्नी। और मैं मिसेज को भी इसलिए लाया कि इनको भी पेट में अल्सर था और इतने भयंकर अल्सर थे कि हम कहीं भी बाहर जाने में डरते थे, क्योंकि कुछ भी खाओ तो पेट दुखे, कुछ भी कहीं हम जो आना जाना हमारा सब छूट गया था। और एक मतलब बहुत घर के घर के अंदर रहने की एक थोड़े एक हमारी लाइफ के अंदर थोड़ा चार्म ख़त्म हो गया था। तो यहाँ आने के बाद में जब हम महेंद्र भाई से मिले तो उन्होंने बोला कि आप कोई चिंता मत करो, आप सिर्फ फॉलो करो जैसे मैं बोलता हूँ वैसे। मैंने कहा फॉलो तो हम करेंगे, हम इस मामले में बहुत अनुशासन वाले लोग हैं, हम कहीं पे भी कोई कमी नहीं रखेंगे। तो उन्होंने बोला फिर कोई दिक्कत नहीं है। तो शुरू शुरू के दो तीन दिन तो हमको बहुत तकलीफ़ हुई, न कुछ खाने को दे रहे हैं, न कुछ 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 ये हो रहा है, पूरा पेट और खाली करा रहे हैं, साफ सफाई चालू है, एनिमा चल रहा है, क्या नाम दे रहे, और खाने के लिए कोई बात ही नहीं कर रहे हैं। सिर्फ सिर्फ जूस और एनिमा, फल फ्रूट भी नहीं। मैंने कहा अपन तो यहाँ आके फंस गए। अब हमारी आदत है खाने की, खाना बोले तो हमें बड़ा प्रिय है, शुरू से रात सत्तर साल से खा रहे हैं तो, और इस जन्म के सत्तर साल है, वो पिछले जन्म के तो कितने ही जन्मों के वो है, वो तो बाकी है। तो वो बड़ा ऐसा महसूस हुआ कि समथिंग is wrong, बिल्कुल ये तो देते नहीं। फिर इनको पूछा तो भी, भी खाने की बात ही मत करो, फ्रूट भी नहीं। तो हम एक महीने तक, पंद्रह दिन तो यहाँ पे जूस पे रहे, फिर और हम घर जाने के बाद में भी हमने दो महीने तक और जूस पे ही रहे हम लोग। <clears throat> निर्जला उपवास भी किए हमने यहाँ पर। यहाँ पर हर मंगलवार और <clears throat> हर शनिवार को होता था पहले। <clears throat> तो हमने निर्जला, मैंने ज़िंदगी में कभी निर्जला नहीं किया। निर्जला किया हमने एक उपवास, एकासना क्या बोलते हैं, एक टाइम खाना खाते हैं। मैंने वो कभी एक टाइम का खाना भी नहीं छोड़ा, दो टाइम तो बहुत बड़ी बात हो गई। और उस आदमी ने <clears throat> निर्जला तक किए, हर मंगलवार हर शनिवार को निर्जला, और कर लिए। और इतना लगा और मैंने कर लिया, हिम्मत आ गई, बहुत हिम्मत आई, अरे ये तो बहुत ही बढ़िया चीज़ है और कोई तकलीफ़ नहीं, बहुत अच्छा लगा बहुत। फिर है जो क्या नाम जी रहे, उस समय मेरे कान में बहुत दर्द हुआ था, तो कान में दर्द होने की वजह से फिर मैंने महेंद्र भाई को बोला कि आप हमको कोई ई एन टी के पास भेज दो। उन्होंने एक आध दिन तो सुना ही नहीं कि कोई ज़रूरत नहीं है, ई एन टी सब हो जाएगा ठीक। दूसरे दिन जब मेरे को नींद ही नहीं आई, रात भर मैं जगा, तो फिर इनको मैंने बोला कि यार मेरे को बता दो एक बार मेरे मेंटली सेटिस्फेक्शन के लिए, नहीं तो एक कान कहीं अंदर से कुछ बोल जाएगा। तो हमको भेजा एक जगह, हम वहाँ गए, डॉक्टर ने पूरा सब चेक वेक किया और वो बोले आपका तो अंदर वो बड्स आप यूज करते हो ऐसा लगता है हमें, ये बड्स की वजह से हुआ है। मैंने कहा हो सकता है बड्स तो मैं रोज़ नहाने के बाद में वो कान को सुखाने के लिए यूज करता हूँ। नहीं नहीं बोले बड्स कभी यूज मत करना, बड्स बिल्कुल कान में जानी ही नहीं चाहिए। और आप जो ये गोलियाँ ले, ये सारी टेबलेट उन्होंने लिख के दे दिया पूरा, और लगभग है जो हज़ार बारह सौ रुपये की गोलियाँ दी। हम गोली लेके आ गए, हम बड़े खुश हुए कि चलो डॉक्टर ने देख लिया, गोलियाँ दे दी। इधर लाके महेंद्र भाई को बताया, महेंद्र भाई ने कहा कि इन गोलियों को आप है ना सिर्फ रख दो साइड में, ले मत। तो इसमें एक वो पेन किलर है, मैंने कहा इसमें एक पेन किलर भी है, अगर रात को मेरे को नींद नहीं आएगी तो मैं ज़रूर लूँगा, क्योंकि मेरे को दो दिन से नींद ही नहीं मिल रही है। तो उन्होंने बोला अगर लेना है तो वो आधी लेना, वो भी मेरी तो राय नहीं है तुमको देने की, मगर नींद नहीं आवे तो आधी लेना। मैंने कहा ओके, और बाकी गोलियाँ कोई लेना मत, सिर्फ आप आपका यूरिन के दो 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 बूंदे इनमें टपका देना दो तीन बार।
मैंने कहा ठीक है। मैं तो जो दू, दूसरे दिन ही मेरे को तो बहुत फ़र्क पड़ गया, तीसरे दिन तो बिल्कुल ठीक हो गया। वो गोलियाँ वैसी की वैसी फेंक देनी पड़ी। मैंने कहा चलो हटाओ ये झंझट। मतलब ये डॉक्टर लोग इतना बड़ा इनका एक क्या नाम दे रहा है, देखो उनकी मैं गलती भी नहीं बता रहा हूँ, उनको जैसे पढ़ाया गया है, उनकी जो एजुकेशन हुई है उस हिसाब से वो लोग चल रहे हैं। उनको कुछ मालूम नहीं है कि ये शॉर्टकट भी है, ये बड़े प्यारे प्यारे रास्ते भी है, ये बड़े मज़ेदार रंग बिरंगे रास्ते भी हैं, उनको मालूम नहीं है। क्या हमें कभी कभी उन लोगों पे भी बड़ी दया आती है, बल्कि वो डॉक्टर लोग खुद बीमार है, वो बीमार होके भी वो खुद भी गोलियां खा रहे हैं और अपने को भी गोलियां दे रहे हैं। तो मैं उनकी कोई वो नहीं बता रहा हूँ, लेकिन हालत मेडिकल लाइन की हालत ये है, इसको अपने को समझना बहुत ज़रूरी है। ये इतने बड़े बड़े हॉस्पिटल, ये इतने बड़े बड़े डॉक्टर, ये इतनी बड़ी बड़ी टाई लगा के बैठे हैं, इतने बड़े चश्मे चढ़ा के बैठे हैं, हैं? और अपने को उसका रिजल्ट कुछ नहीं है। तो ठीक है, अभी मान लो कोई ऐसा एक्सीडेंट हो गया, कहीं अभी एकदम ये फ्रैक्चर हो गया, कुछ ऐसा हो गया, इमीडिएटली अपने को कुछ चाहिए, वहाँ तक मैं मैं मना नहीं करता हूँ, मैं उनके मैं उनके एंटी नहीं हूँ, मैं उनके खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन अपने को सारा समझना बहुत ज़रूरी है कि अपन कौन है, क्या है, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। <clears throat> इस तरह की पोजीशन है। उसके बाद में मेरा मैंने यहाँ पे यहाँ से जाने के बाद मैं घर पे मैंने कंटिन्यू किया उसको, जूस को। फिर जो दो महीने बाद में हमने फ्रूट लेना शुरू किया, महेंद्र भाई को फ़ोन किया कि अभी हम क्या करें, तो आप फ्रूट ले सकते हो। हमने फ्रूट फ्रूट लिए। फ्रूट के बाद में मैंने कहा थोड़ा महेंद्र भाई और कुछ हो सकता है क्या, तो उन्होंने बोला आप स्प्राउट ले सकते हो, मूंग है, ये है, और जो अंकुरित करके और जो एक एक इंच लंबे वो निकल जाते हैं उसमें, वो भी आप थोड़ा बहुत ले सकते हो। इस तरह से हमने किया, तो हमें काफ़ी संतोष है और एक हमारा कॉन्फिडेंस इतना आ गया कि अब हमें जो मतलब है जो डर ही नहीं लगता, अब हमको स्टेयरिंग संभालना आ गया कि गाड़ी को किधर घुमानी है, इधर घुमानी है, ओके, इधर घुमानी है, ओके। कोई मतलब डॉक्टर लोगों से हम इतने मतलब है जो दूर हो गए हैं या हट गए, हमें कोई ज़रूरत महसूस होती नहीं है। अरे ये ये सबसे बड़ा डॉक्टर ऊपर बैठा हुआ है और उससे मिला दिया, तो हम महेंद्र भाई के, हम दोनों पति पत्नी बहुत आभारी हैं और आज मिलने के लिए हम आ गए और भगवान इनको खूब हिम्मत दे, खूब इनको सद्बुद्धि दे और खूब ये आगे बढ़े, ये हमारी भावना है।
बीपी कितना आ रहा है अभी?
और बीपी बीपी मेरा यहाँ आए थे जब जब मेरा बीपी था, वो तो मेरा जो पाँच दिन में ही बिल्कुल ख़त्म हो गया और अभी मेरे तिहत्तर की एज में भी 120 80 आता है। अभी भी आप नापोगे तो 120 80 आएगा। All are okay, we are very happy.
दवाइयाँ कितनी चल रही थी?
दवाइयाँ सब खत्म, दवाई एक रुपए की, पहले मेरी बीस हज़ार रुपये महीने की गोलियाँ लगती थी, आज एक रुपए की भी गोली नहीं खाता हूँ।
पहले पहले।
और वो जब साइड इफ़ेक्ट उसके कुछ नहीं है और गोली, सबसे मेन क्या होता है, जब अपन गोली लेते हैं तो अपना एक माइंड अपना बोलता है कि यार अपन बीमार हैं, अपन बीमार हैं। ये जो फीलिंग है ये आदमी को हरेसमेंट की तरफ ले जाती है, ये उसकी मस्ती को, उसकी मस्ती को खा जाती है वो। अब जब मस्ती नहीं है तो फिर आपको ज़िंदगी का मज़ा क्या है। तो हम तो बहुत खुश हैं और भगवान करे ये और तरक्की हो यहाँ की और इसी तरह लोग इसको समझ के आगे आते रहें।
खुद के डॉक्टर?
धन्यवाद। खुद के डॉक्टर खुद बन गए, हम खुद के डॉक्टर बने और हमारा कॉन्फिडेंस ही बढ़ गया ना। चलिए, सभी को नमस्कार, धन्यवाद।
मैं सुशीला नवाल मालेगांव से। मेरी उम्र सत्तर साल है और मेरे को क्या है कि करीबन चालीस पैंतालीस साल से पेट में अल्सर था। तो खूब इलाज कराया, गोलियाँ दवाएँ भी खूब ली। और उस टाइम का क्या बोलते थे, दूध पियो ठीक हो जाएगा, दूध पियो ठीक हो जाएगा। वो पीरियड में हम लोग दूध पी लेते तो टेम्परेरी काम हो जाता था। अभी यहाँ आए तो महेंद्र भाई के यहाँ पे, यहाँ आने के बाद एक भी बार मेरा पेट नहीं दर्द हुआ और कुछ भी नहीं हुआ। और तो और मेरे घर में चार तो गायें थी, बछड़े थे, रोज़ मैं छाछ बिलोती थी, घी निकालती थी, मक्खन बनाती थी। सब लोगों को मक्खन घी की बोतलें भर भर के फॉरेन तक भेजती थी, लंदन सब जगह, जयपुर, जोधपुर। तो वो मेरा बंद हो गया। और मैंने एक सेकंड में नहीं सोचा, मेरे पति को ये भी नहीं बोला कि आप गायें क्यों दे रहे हो, कि गायें का मेरे को शौक़ है तो गायें रखो करो। और दूध के बिना जो आदमी को नींद नहीं आती, वो एक सेकंड में गायें दूसरों को सेवा करने के लिए देने को तैयार हो गए। ये प्रभु की कृपा है। और यहाँ जो महेंद्र भाई का बोलने का, समझाने का तरीका, उससे मेरे को काफ़ी हिम्मत आ गई। अभी मैं है जो बादाम का दूध और काजू का दूध और मूंगफली का दूध, इसका दही जमाती हूँ, रायता बनाती हूँ। मैं इतनी सेटिस्फैक्स है, मेरे को हिम्मत है कि भाई इससे अपना गाँव काम हो जाता है। क्या?
बहुत बढ़िया होता है।
और बहुत अच्छा होता। और इनको, मेरे हस्बैंड को कभी काकड़ी से, ठंडी चीज़ों से इतना डर लगता था, मेरे को सर्दी हो जाएगी, मैं ये नहीं खाऊं, मेरे को जुकाम हो जाएगा, मैं ये नहीं खाऊं। तो सब फ्रूट और ककड़ी, टमाटर इतने हम शाम को और ये खाते हैं। भगवान की कृपा इतनी है, कभी कफ आना, सर्दी जुकाम इतना होता था, इतना कफ आता था। बच्चे लोग बोलते हैं, पापा आपको सर्दी हो रही, इतना स्टीम लेते थे, सब कुछ होते। अभी आठ महीने से कभी स्टीम क्या, कभी गर्म पानी के गरारा भी करने की भगवान की दया से नौबत नहीं आई।
पूरी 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 बॉडी की सफ़ाई हो गई।
और हम हैप्पी हैं तो बच्चे हैप्पी है। ठीक है, शादी ब्याह में कुछ खाया है तो हम समझ जाते हैं कि भाई आज अपन कचरा पेट में डाला तो इसको वापस दूसरे दिन निकालने का प्रयत्न करते हैं, बैलेंस करते हैं कि भाई आज उपवास कर लो, अपन कचरा तो डाल के आए हैं तो इसको निकालना भी तो ज़रूरी है ना।
बैलेंस।
तो हम ये सोचते हैं कि वापस कचरा निकालो क्या। और हमको बहुत आनंद आ रहा है, हम गुरुजी से भी मिलने के लिए जाने की हमारी इच्छा हो रही है कि आगे और कुछ मार्ग मिलेगा। और तप सेवा सुमेरन, इसका तो हमको लाभ बहुत मिला है।
उनको धन्यवाद।
और मेरे देवर देरानी जोधपुर में रहते हैं, चार महीने से वो भी फॉलो कर रहे हैं। उनका भी वजन देरानी का आठ किलो कम हुआ, देवर का दस किलो कम हुआ, बराबर हमारे साथ साथ वो भी चल रहे हैं चार महीने से।
क्या तकलीफ थी उसको क्या तकलीफ थी?
आ, उसको थायराइड था और एसिडिटी बहुत होती थी मेरे देवर को, तो अंधेरानी को थायराइड था।
उनका भी वेट बहुत था।
तो भगवान की दया से उनकी भी गोलियाँ दवाइयाँ छूट गई है और वो बराबर फॉलो कर रहे हैं।
और साथ में मधु बहन का भी बोलो।
और
और मधु बहन तो मेरी बेटी की जैसे समझो, बहन की जैसे समझो। मेरी एक बेटी बम्बई में है, एक बेटी लंदन में है और ये तीसरी भी भगवान की कृपा से मेरे को इतनी मिला ही है कि उसका भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ सब लोगों का, महेंद्र भाई का।
और किडनी में डॉक्टर ने क्या खाना मना किया था और अब अभी क्या खिला रहे हैं?
हाँ।
हम्म।
किडनी में फल फूल खाने का सलाद खाने का।
किडनी हाँ तो मैं
होते थे इनको जमीकंद नहीं देना, ये नहीं देना, ये नहीं देना। और इस साल जो हमने सात साल से आम नहीं खाए, वो इस साल इतने आम खाए और हमको कुछ भी नहीं हुआ अभी तक तो भगवान की दया से।
इतने फ्रूट खाए, इतना गन्ने का रस पिया, इतना इतना मज़ा आया।
कि मतलब वो।
और मेरे मन में तो ये डर रहता था, आम खाऊंगी तो मेरा वजन बढ़ जाएगा, लेकिन भगवान की दया से वजन का कांटा भी वही है, और आम भी खा रहे हैं और आनंद ले रहे हैं ज़िंदगी का। और यही करुणा आप सब लोग लोगों की बरसती रहे और परमात्मा की शक्ति हमको प्राप्त होते रहे।
लोगों लोगों को क्या मैसेज देंगे जो स्वस्थ है, दवाई ले रहे हैं?
दवाई ले रहे हैं उनका एक ही मेरा तो बोलना है, ये लाइन में घुसना चाहिए, दवाई को साइड में रख देना चाहिए।